किसान साथियों, आज जिस मैंगो का वीडियो हम बना रहा है ये thai sweet katimon mango नाम से जाने जाते हैं। आप देख सकता है इसका अल्ट्रा हाई डेंसिटी फार्मिंग किया हुआ है। और ये जो पेड़ आपको दिखा रहा हूँ, पर पेड़ का उम्र डेढ़ साल का है और एक एक पेड़ में बहुत ही बढ़िया फ्रूट लगा हुआ है। और ये एक कमर्शियल फ्रूट देने वाला वैरायटी है। ये मैंगो जो है आप देख सकते हैं इसमें लगभग एक एक पेड़ का चार साढ़े चार फीट का हाइट हुआ है। thai sweet katimon ऐसी एक वैरायटी है जो साल भर फ्रूट देता है और ये साल भर फ्रूट देता है, इसलिए इसका पेड़ ज़्यादा बढ़ता नहीं है। ये बहुत ही अच्छा वैरायटी है। अगर प्लांट चाहिए तो sabujtree Nursary कांटेक्ट कर सकता है, इसका ओरिजिनल प्लांट आपको मिल जाएंगे। ये जो फल अब देख रहा है इसका एक एक फल का साइज 250 ग्राम से साढ़े तीन सौ चार सौ ग्राम का साइज भी होता है। और इसका जो मिठास का मात्रा है बहुत बढ़िया है, 20 से 25 का आसपास आ सकता है इसका मिठास का मात्रा। और ये जो फल है इसका एक खासियत है, ये वैरायटी का एक खासियत है जो ये फल जो दिख रहा है ये कच्चे में मीठा होता है और ये फल कच्चे में आप बहुत ही अच्छा अच्छी तरह से खा सकता है। और देखिए ये जो फार्म लगा हुआ है इस फार्म में लगभग एक एक पेड़ से पेड़ का दूरी चार साढ़े चार फीट का दूरी पे लगा के रखा है। और ये डेढ़ साल का प्लांट है। देखिए ज़्यादातर ज़्यादा हाइट नहीं हुआ, लगभग साढ़े तीन चार फीट साढ़े चार फीट का आसपास एक एक पेड़ का हाइट है। और हर एक पेड़ में फ्रूट लगा हुआ है, हर एक पेड़ में फल लगा हुआ आप देख सकते हैं। और इसमें भी मंजर आ गया है, मतलब आज मई महीने का सात तारीख है 2022, आज का डेट में इसमें देखिए कितनी अच्छी फ्लावर और फ्रूट एक साथ लगा हुआ है। मतलब एक कमर्शियल पर्पस बेस्ट माना जाता है। बहुत बढ़िया वैरायटी है ये thai sweet katimon mango. जिसका पास फार्म बहुत छोटा है वो भी इसका फार्मिंग कर सकता है, क्योंकि इसका पेड़ ज़्यादा बढ़ता नहीं है। साल में तीन बार फ्रूट ले सकता है। ये घर के सामने लगा के भी इसका फ्रूट ले सकता है। ये ऐसी एक वैरायटी है, बारह महीने फ्रूट देता है। अभी देख सकते हैं इसमें फ्लावर और फ्रूट एक साथ लगा हुआ है। और अभी मैंगो जो है अभी सीजन चल रहा है। आज मई महीने का सात तारीख है 2023, आज का डेट में इसमें फ्लावर और फ्रूट एक साथ लगा हुआ है। जो फ्रूट अभी इस पेड़ में लगा हुआ है वो फ्रूट 15 से 20 दिन बाद ये जो फ्रूट पेड़ में लगा हुआ है हार्वेस्ट होना चालू हो जाएंगे। और यही पेड़ में अभी देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावर लगा हुआ है और फ्रूट एक साथ। और अभी जो फ्लावर लगा हुआ है इस फ्लावर का फ्रूट हार्वेस्ट होगा सितंबर अक्टूबर महीने में इस फ्रूट का हार्वेस्ट होगा। अभी जो फ्लावर लग रहा है उस टाइम मार्केट में कोई भी मैंगो का फ्रूट नहीं रहता, इसलिए इसका डिमांड ज़्यादा रहता है। वीडियो में बने रहने के लिए सारी किसान भाइयों को धन्यवाद।